राधे राधे एवरीवन। और दोस्तों, माँ लक्ष्मी की कृपा आप सभी पर बनी रहे। तो आज के वीडियो में मैं दोस्तों आज आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी कि margashish के जो महीना होता है उसके गुरुवार की पूजा विधि इतनी महत्वपूर्ण क्यों है और क्यों हम करते हैं और किस लिए करते हैं। तो दोस्तों, और अगर हम margashish महीने में गुरुवार की पूजा विधि करते हैं तो उसमें हमें कभी भी अन्न धन की कमी नहीं रहती। और दोस्तों, इसका व्रत ना गुरुवार को करना हमें बहुत ज़रूरी होता है। और माँ लक्ष्मी की जो पूजा विधि है वो बहुत ही सरल विधि है जो मैं आज आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी। तो दोस्तों देखो, गुरुवार के दिन इतना डीप क्लीनिंग हम कर नहीं सकते हैं, तो बुधवार के दिन ही शाम के टाइम हमें अपना अच्छे से पूजा मतलब पूजा पाठ करने के बाद में अच्छे से सफाई कर लेनी चाहिए मंदिर की। और गुरुवार को जो हम रोजाना अपना करते हैं उसी तरीके से हमें सफाई करनी है। उसके बाद में दोस्तों देखो, हमने एक चौकी लेनी है। चौकी आप लाल वस्त्र, ग्रीन, येलो कोई भी वस्त्र आप बिछा सकते हो। तो ये मैंने ग्रीन कलर का वस्त्र बिछाया है। उसके बाद में मैंने साबुत चावल रखने हैं, टूटे हुए चावल उसके ऊपर नहीं रखना है। लोटा लेना है दोस्तों, उसमें हमें जो माता रानी की पांच चीजें प्रिय हैं वो हमें इसमें डालनी है, जैसे कि अपना सुपारी है, लौंग है, हल्दी है और एक सिक्का है, फूल माल जो होते हैं ना वो है। तो आप कलश कोई सा भी ले सकते हो, आपके पास तांबे का है, चांदी का है, सोने का है, किसी का भी हो आप वो ले सकते हो। उसके बाद में दोस्तों हमें अशोक का या पान का जो भी पत्ता हो वो आपके पास अवेलेबल, जो भी आपको आसानी से मिल जाए, हमें ये पांच पत्ते, सात, ग्यारह जितने आप डालो उतने आप डाल सकते हो। उसके बाद में दोस्तों हमने लेना है एक नारियल। नारियल हमें इसके ऊपर रखना है और नारियल ये जो हम रखेंगे इस पे हम कलावा भी वस्त्र स्वरूप बांधेंगे। और दोस्तों ये जो हम कलश की स्थापना कर रहे हैं माता लक्ष्मी के स्वरूप में इसे हम स्थापित करेंगे। माता लक्ष्मी का ही ये रूप है और इसी की हम पूजा करेंगे। और ये महीने में चार व्रत होते हैं margashish महीने के, जो हमें अवश्य करने चाहिए। और यही माता लक्ष्मी का स्वरूप है और इसी की हम पूजा करेंगे। अब उसके बाद में दोस्तों देखो, हम करेंगे गणेश जी की पूजा, क्योंकि गणेश जी की स्थापना भी हमें करनी बहुत ज़रूरी है, उसके बिना हमारी पूजा है अधूरी। तो उसके बाद में हमने ये गणेश जी के रूप में रखी है सुपारी कलावा लपेट के, और तब हमें ये रखनी है, गणेश जी की स्थापना करनी है। इसके बाद में दोस्तों हमने करनी है विष्णु जी की स्थापना। तो क्योंकि विष्णु जी के बिना भी हमारी ये पूजा अधूरी है, और गणेश जी और लक्ष्मी माँ, तो इनकी आप करनी है। उसके बाद में थोड़े से हम अक्षत रखेंगे और चावल हमें दोस्तों मैंने पहले भी जैसे आपको बताया है, साबुत लेने हैं, टूटे हुए नहीं लेने हैं। तो उसके बाद में हम जहाँ पे अपना विष्णु भगवान की स्थापना करेंगे, वहाँ पे थोड़े से हम चावल रखेंगे। उसके बाद में हम ये विष्णु जी की स्थापना करेंगे। और दोस्तों, हमने फिर अपना माता रानी से प्रार्थना भी करनी है और ये थोड़े से अक्षत हम लेके, फूल लेके, और अब हम माता रानी से कहेंगे कि माता रानी हमारे घर में विराजमान हो और अपने बच्चों को आशीर्वाद दो, अन्न धन की कभी भी कमी ना हो हमारे घर में। इस तरह की माता रानी से कामना करनी है। और जो हमारे हाथ में अक्षत और फूल है ना, वो वहीं पे ही हमने माता रानी जो लक्ष्मी स्वरूप हमने स्थापना की है उसके पास में हमें रख देना है। अब इसके बाद में दोस्तों हमने अपना दिया प्रज्वलित करना है। तो दिया आप देखो, अगर घी का है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप तिल्ली का या अपना सरसों का या फिर हो सकता है तो देसी घी का ही करना है। उसके बाद में थोड़ा सा हम जल समर्पित करेंगे, ये स्नान स्वरूप में थोड़ा सा जल छिड़केंगे। और जब जो जिस पे भी है अपना कलावा स्वरूप हम वस्त्र स्वरूप कर देंगे अब सबको। और अब इसके बाद में हम तिलक सबको लगाएंगे दोस्तों। तो इस तरीके से हमें सबको हमें तिलक लगा देना है। अब जो दोस्तों है हम फूल समर्पित करेंगे सबको। और दोस्तों हमें ना इत्र बहुत ज़रूरी है, इत्र हमें ज़रूर समर्पित करना है क्योंकि माता रानी को इत्र बहुत ही प्रिय है। तो इत्र भी हमें ये जो हमने माता रानी की स्थापना की है वहाँ पे हमें इत्र भी समर्पित करना है। फूल भी हमने समर्पित कर दिया है। और दोस्तों हमने जो ये कलश स्थापना की है, नारियल जो भी रखा है, तो इस पे हमें ये फूल की माला ज़रूर समर्पित करनी है। तो ये हमने कुछ फूल समर्पित कर दिए हैं, माला समर्पित कर दी है। और जैसे मैंने बताया आपको कि इत्र हमें ज़रूर समर्पित करना है। और भोग के लिए दोस्तों देखो हमने जो भी है ऋतुफल हो या ड्राई फ्रूट्स हो आपके पास तो हम समर्पित करना है। और लेकिन पूजा में हमने पान का ज़रूर भोग लगाना है क्योंकि हमारी माता लक्ष्मी को पान बहुत ही प्रिय है। तो लौंग, इलायची, पतासा, ठीक है, तो ये इस तरीके से हमें पान समर्पित करना है माता रानी को। और अब इसके बाद में दोस्तों हमें अपना दक्षिणा जितनी आपके पास हो उस तरीके से आप अपना दक्षिणा भी समर्पित करो, दस बीस जो भी आपकी जितनी भी श्रद्धा हो उस हिसाब से दक्षिणा हमने समर्पित कर देनी है जो भी आपके पास हो। और एक कलश हमें एक ग्लास में या चांदी हो किसी का भी हो उसमें हमें जल भी समर्पित करना है और माता रानी से प्रार्थना भी करनी है।
तो ये हमने जल भी समर्पित करना है अपना, अगर लोटा है तो लोटे में, नहीं तो गिलास है जो आप पूजा में यूज़ में लेते हो उसमें आप जल समर्पित कर दो। और ये व्रत ना दोस्तों, आप चार में से किसी भी व्रत, किसी भी वीरवार को, गुरुवार को ये व्रत आपने करना है। और उसके बाद में फिर देखो, आप अलग से भी दीपक जला के आरती कर सकते हो, नहीं तो इसी दीपक से लक्ष्मी माँ को आरती करनी है। और दोस्तों देखो, इसका जब हम गुरुवार का margashish महीने में गुरुवार की पूजा करते हैं ना, तो सुबह हमें चावल पीस के और लक्ष्मी माँ के चरण जरूर बनाने हैं अपने मुख्य द्वार पे, क्योंकि माता रानी देखो उसी के घर में विराजमान होती है जहाँ पे शुद्धि हो और उनकी पूजा पाठ हो, तो उस तरीके से ही माता रानी अपना आशीर्वाद अपने बच्चों को देती है। फिर दोस्तों हमने थोड़ा सा अपना जल छिड़क दिया है और बिल्कुल सरल विधि मैंने आप लोगों के साथ में शेयर की है। राधे राधे दोस्तों।